दोस्तों स्वागत है आप सभी का exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एक शानदार ट्रिक, बहुत ही अच्छी ट्रिक, सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड हम कैसे निकालेंगे किसी भी ओपन चेन कंपाउंड में, किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में, किसी भी कार्बनिक यौगिक में कितने सिग्मा बंध उपस्थित हैं, किस, कितने पाई बंध उपस्थित हैं, ये हम कैलकुलेट करेंगे इस ट्रिक से। बहुत ही शानदार ट्रिक है, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। Exams with MS YouTube channel पर आपका स्वागत है। तो सबसे पहले आपको ये बात ध्यान रखनी है कि ये जो ट्रिक है ये एलिफेटिक कंपाउंड्स यानी कि खुली श्रृंखला वाले कार्बनिक यौगिकों के लिए अप्लाई होगी। दोस्तों सबसे पहले आप लोग ये जानते होंगे कि जहां पर एक सिंगल बॉन्ड होता है वहां पर क्या होता है कि एक सिग्मा बॉन्ड होता है, सिग्मा बॉन्ड होता है। जहां पर डबल बॉन्ड होता है वहां पर एक पाई बॉन्ड होता है और एक सिग्मा बॉन्ड होता है। और जहां पर ट्रिपल बॉन्ड होता है वहां पर क्या होता है कि टू पाई और एक सिग्मा बॉन्ड होता है। ये हम जानते हैं। वन सिंगल बॉन्ड तो one sigma bond, one double bond तो वन सिग्मा वन पाई, और वन ट्रिपल बॉन्ड तो टू पाई और वन सिग्मा। चलिए अब देखते हैं हमारी ट्रिक क्या है। तो ट्रिक है कि जैसे हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिख लिया सी एच फोर, तो इसमें कितने सिग्मा बॉन्ड्स या कितने पाई बॉन्ड्स उपस्थित हैं ये हमको पता करना है। तो number of carbon minus one plus other atoms, other atoms, इस फॉर्मूले से हमारे निकल आएंगे sigma bonds. Number of carbon minus one plus other atoms, इससे कौन से बॉन्ड्स निकल आएंगे? सिग्मा बॉन्ड्स। तो यहाँ पर हमने एग्जाम्पल के रूप में लिया है मीथेन को। तो मीथेन का फॉर्मूला है सी एच फोर। तो हमें इसमें सिग्मा बॉन्ड कैलकुलेट करने हैं कि इसमें कितने सिग्मा बॉन्ड होंगे। तो नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं इसमें? एक कार्बन है, minus one plus other atoms यानी कि अन्य परमाणु कौन से? चार हाइड्रोजन के परमाणु हैं। तो one minus one is equal to zero plus four, यानी कि इस मॉलिक्यूल में उपस्थित हैं four sigma bonds, four sigma bonds इसमें उपस्थित हैं। अब देखिए जब आप स्ट्रक्चर लिखते हैं मीथेन का तो लिखते हैं हम सी एच एच, चारों सिंगल बॉन्ड से जुड़े होते हैं। तो आप यहाँ पर क्लियर है कि यहाँ पर फोर सिग्मा बॉन्ड्स ही हैं, क्योंकि जहाँ पर सिंगल बॉन्ड होता है वहाँ पर एक सिग्मा बॉन्ड होता है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा सिग्मा, ये सिग्मा, ये सिग्मा और ये सिग्मा, चार सिग्मा बॉन्ड उपस्थित हैं। चलिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास है एथिलीन मॉलिक्यूल, C two H four, ये हमारा एथिलीन। अब इसमें कित-, अ, सबसे पहले हम सिग्मा बॉन्ड्स वाला फॉर्मूला लगाएंगे। सिग्मा बॉन्ड्स कैसे कैलकुलेट करते हैं? सिग्मा बॉन्ड्स की संख्या होगी number of carbons minus one plus other atoms. मैं बार-बार इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपको याद हो जाए। तो नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स, तो नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं? Two minus one plus other atoms कितने हैं? चार हाइड्रोजन परमाणु हैं जो कि अन्य परमाणु कार्बन के अलावा जो परमाणु होंगे उनको हम कह रहे हैं अदर एटम्स। तो यहाँ पर चार, तो two minus one is equal to one plus four बराबर फाइव। तो एथिलीन मॉलिक्यूल में कितने सिग्मा बॉन्ड्स होंगे? फाइव सिग्मा बॉन्ड्स निकल आए। अब जब हम इसका स्ट्रक्चर लिखते हैं तो स्ट्रक्चर एथिलीन का कुछ इस प्रकार होता है, सी डबल बॉन्ड सी और चार हाइड्रोजन परमाणु हमारे इस प्रकार से जुड़े होंगे। तो हम जानते हैं कि जहां पर सिंगल बॉन्ड होता है वहां पर एक सिग्मा बॉन्ड होता है, सिग्मा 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 सिग्मा, और जहां पर डबल बॉन्ड होता है वहां पर एक पाई और एक सिग्मा। तो यहाँ पर फाइव सिग्मा बॉन्ड निकले हैं हमारे ट्रिक से। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पांच सिग्मा बंध हैं। अब पाई बॉन्ड कैसे कैलकुलेट करेंगे? पहली ट्रिक पाई बॉन्ड के लिए है कि पहले तो हम जानते हैं कि जहां पर, जहां पर आपके एक सिंगल बॉन्ड होगा तो वहां पर पाई बॉन्ड नहीं होगा, जहां पर डबल बॉन्ड होगा वहां पर एक पाई और एक सिग्मा होगा, और जहां पर ट्रिपल बॉन्ड होगा वहां पर टू पाई और एक सिग्मा बॉन्ड उपस्थित होगा। इसके अलावा दूसरी ट्रिक क्या है पाई बॉन्ड के लिए? पाई बॉन्ड के लिए दूसरी ट्रिक आप अप्लाई कर सकते हैं कि टोटल बंध यहाँ पर कितने हैं, one two three four five six, total six bond है। तो सिक्स से जब हम फाइव सिग्मा को घटा देंगे, क्योंकि हमने सिग्मा तो कैलकुलेट ही कर ली है, तो जब हम सिग्मा को घटा देंगे, सिग्मा बॉन्ड्स को घटा देंगे, तो कितने, अ, जो बचेंगे बॉन्ड्स वो पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड्स होंगे। जैसे यहाँ पर छः बॉन्ड हैं टोटल, तो छः से जब हम पाँच सिग्मा घटा देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि इसमें वन पाई उपस्थित है, वन पाई बॉन्ड उपस्थित है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलिए मान लीजिए हमारे पास है एसिटिलीन सी टू एच टू, तो इसमें हमें क्या कैलकुलेट करना है कि सिग्मा बंध कितने हैं, सिग्मा बॉन्ड कितने हैं और पाई बॉन्ड्स कितने हैं। तो सिग्मा बॉन्ड्स के लिए वही फॉर्मूला, कार्बन की संख्या minus one plus other atoms, other atoms, आपने ये फॉर्मूला लिख लिया। तो कार्बन कितने हैं इसमें, दो, minus one plus other atoms कितने हैं, दो परमाणु हैं अतिरिक्त जो कि अलग हैं कार्बन से, तो हाइड्रोजन के, तो दो, तो two minus one is equal to one plus two हो जाएंगे थ्री, तो इसमें थ्री सिग्मा बॉन्ड उपस्थित हैं। जब हम इसका स्ट्रक्चर लिखेंगे तो स्ट्रक्चर हम एसिटिलीन का कुछ इस प्रकार लिखते हैं कि H C triple bond C single bond H. तो आप इसमें क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पर सिग्मा होगा, यहाँ पर सिग्मा होगा, यहाँ पर सिग्मा होगा। जहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड होता है वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर टू पाई और एक सिग्मा होता है। तो यहाँ पर हमने ट्रिक से निकाले कि इसमें थ्री सिग्मा बॉन्ड्स प्रेजेंट हैं। अब पाई बॉन्ड हम जानते हैं कि जहाँ पर डबल, जहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है वहाँ पर दो पाई होंगे ही होंगे, लेकिन ट्रिक से अगर आप निकालना चाहते हैं तो टोटल बॉन्ड इसमें गिन लीजिए वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव टोटल बॉन्ड है। फाइव से इसके सिग्मा घटा देंगे, अब सिग्मा कितने निकले हैं ट्रिक से, थ्री, तो यहाँ पर कितने पाई बॉन्ड्स हो जाएंगे, टू पाई बॉन्ड्स हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास है C H three C O N H two ethanamide, जिसका सामान्य नाम एसिटामाइड है। तो हमें इसमें सिग्मा बॉन्ड्स पहले निकालने हैं कि सिग्मा बॉन्ड्स कितने हैं। तो sigma bonds number of carbon minus one plus other atoms, other atoms. तो कार्बन इसमें कितने हैं, कार्बन है इसमें वन टू, तो यहाँ पर है टू कार्बन माइनस वन। कार्बन परमाणु है हमारे पास दो, two minus one plus other atoms कितने हैं देख लेते हैं, एक नाइट्रोजन, दो हाइड्रोजन ये, तीन हाइड्रोजन ये, प्लस एक ऑक्सीजन, तो थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, तो यहाँ पर सेवन अदर एटम्स हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा one plus seven is equal to eight, यानी कि इसमें एट सिग्मा बॉन्ड उपस्थित होंगे, एट सिग्मा बॉन्ड उपस्थित होंगे। अब जब हम इसका स्ट्रक्चर लिखेंगे, जब हम इसका स्ट्रक्चर लिखते हैं एसिटामाइड का, तो सी, वन सेकेंड वीडियो क्लियर नहीं आ पा रहा, लिखते हैं हम C H H H C O N H two. देखिए इसमें आठ सिग्मा बॉन्ड यहाँ पर हमने निकालने हैं। तो यहाँ पर सिग्मा होगा, यहाँ पर सिग्मा होगा, यहाँ पर सिग्मा होगा, थ्री सिग्मा, फिर यहाँ पर सिग्मा, यहाँ पर सिग्मा, यहाँ पर सिग्मा, यहाँ पर सिग्मा, फोर फाइव सिक्स सेवन, और इस डबल बॉन्ड में भी क्या होगा कि एक सिग्मा होगा और एक पाई होगा, तो यहाँ पर एक सिग्मा, तो टोटल हमारे एट सिग्मा बॉन्ड्स निकल आए हैं। एट सिग्मा बॉन्ड्स यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसमें एट सिग्मा बॉन्ड्स उपस्थित है। तो ये ट्रिक है हमारी, सिग्मा बॉन्ड्स हम निकाल लेंगे पहले, फिर पाई बॉन्ड्स के लिए हम जानते ही हैं कि जहां पर एक सिंगल बॉन्ड होगा वहां पर केवल सिग्मा होता है, जहां पर डबल बॉन्ड होता है वहां पर एक पाई एक सिग्मा, और जहां पर ट्रिपल बॉन्ड होता है वहां पर टू पाई और एक सिग्मा बॉन्ड उपस्थित होगा।
इसके अलावा क्या कर सकते हैं कि टोटल बॉन्ड से सिग्मा बॉन्ड घटा दीजिए तो आपके पाई बॉन्ड निकल आएंगे। तो टोटल बॉन्ड कितने हैं इसमें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो 9 से जब हम 8 सिग्मा घटा देंगे तो कितने बचे, 1 ही तो बचा बॉन्ड, और वो बॉन्ड कौन सा होगा, पाई बॉन्ड होगा। तो ये इस तरह से आप इसको सिग्मा बॉन्ड्स और पाई बॉन्ड्स की संख्या एलिफेटिक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स यानी कि एलिफेटिक कार्बनिक यौगिकों में आसानी के साथ निकाल सकते हैं। इस ट्रिक की सहायता से आप एलिफेटिक कंपाउंड्स में निकाल सकते हैं। दोस्तों एरोमेटिक कंपाउंड्स के लिए ये ट्रिक अप्लाई नहीं होगी, एरोमेटिक कंपाउंड्स में ये ट्रिक नहीं लगेगी, एरोमेटिक कंपाउंड्स के लिए ये ट्रिक नहीं एप्लीकेबल है। तो ये था हमारा वीडियो कि किस तरह से आप सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड निकाल सकते हैं। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन दे देता हूँ कि सी टू एच सिक्स और सी फोर एच टेन और सी थ्री एच सिक्स में आप सिग्मा और पाई बॉन्ड निकालिए और फिर हमें आप कमेंट बॉक्स में बताइए। तो ये थी ट्रिक हमारी सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड हम किस प्रकार से निकालेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Aromatic aliphatic compounds में खुली श्रृंखला वाले ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में पाई और बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड कैसे कैलकुलेट करेंगे, फॉर्मूला एक बार और लिख देते हैं। Number of carbon sigma bonds कैसे निकालेंगे, सिग्मा बॉन्ड्स का फॉर्मूला है हमारा number of carbon atoms minus one plus other atoms, other atoms. इसको ध्यान रखिए, बस आपके सिग्मा बॉन्ड्स निकल आएंगे। और पाई बॉन्ड के लिए हम दो ट्रिक जानते हैं, या तो टोटल से हम घटा देंगे सिग्मा बॉन्ड्स की संख्या, या फिर हम ये जानते हैं कि जहां पर एक सिंगल वहां पर केवल सिग्मा, जहां पर डबल एक पाई एक सिग्मा, और जहां पर ट्रिपल वहां पर two pi one sigma. Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Exams with MS को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार के tricks, tutorials, question paper, model paper और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and bye bye.